भारत के डिफेंस के बारे में जदी जानना हो तो विंग कमांडर प्रफुल बक्षी जिसे कोई बड़ा आज की डेट में वर्तमान में हिंदुस्तान में कोई एनालेसिस आपको नहीं दे सकता भारत के defense के बारे में यदि एक independent voice यदि कोई है तो वो है wing commander प्रफुल बख्षी आईए उनसे बात करते हैं और जानते हैं भारत के defense, defense strategy, defense के बारे में बहुत सारी बाते हैं डिसकस करनी हैं उनसे सर सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि भारत की जो borders हैं आज की date में कितनी secure हैं 10 साल पहले और 20 साल पहले के दर्मिया क्योंकि challenges अब बदल रही हैं and challenges are different enemies may be neighbors but enemies are also different and more strategic बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कल का दुश्मन आज का दोस्त हो सकता है और आज का दोस्त कल का दुश्मन हो सकता है देखिए आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि strategy और जो current होती है किसी country की वो एक threat के ओपर depend करती है पहले क्या था हमारा जो strategy थी या पहले हमारी policies क्या थी defense की और अभी क्या है बड़ा फरक आ गया है पर सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूँ कि इससे पहले कि मैं ये chapter हम डिसकस करें सबसे पहले एक बात ये होती है कि जब अपने देश की threat के ओपर चिंतन किया गया हो सोच विचार किया गया हो तो उसके ओपर doctrines लिखी जाती है बेसिक जो national policy होती है उसके तहट doctrine डेवलप होती है और doctrine के तहट various policies down the line जाती है जिसको rules of engagement कहते हैं भारत की पे ये सबसे बड़ी weakness रही है कि 1995 तक जब Rand Corporation ने एक बड़ा भारी लेख लिखा और Indian Parliament में कम कभी मच कि भारत का 1947 से लेके 1995 तक कोई doctrine ही नहीं थी डिफेंस सेक्यूरिटी आर्मी नेवी एर फोर्स बिना doctrine के लड़ाई कर रही थी ये बात Parliament में जो है एक धमाकी तरह उठी और जल्दी जल्दी तीनों सर्विसिस ने अपनी doctrine लिखनी शुरू करी doctrine का मतलब होता है आपकी जो basically आपका stand क्या होगा जब threat होगी कौन कैसे लड़ेगा किस किस तरीके से लड़ेगा किस के पर responsibility आएगी इत्यादी इत्यादी क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए कितनी limit में करना चाहिए चाहे nuclear हो चाहे conventional की doctrine हो ये जल्दी जल्दी में लिखी गई तो अभी जो हालत ये है डाक्ट्रिन के हिसाब से अभी भी इंडिया कमजोर है अभी भी पर पिछले छे साथ सालों में ये देखा गया है जो करन्ट सरकार आई है कि इसमें बहुत तीवर गती से तबदीलियां आ रही है तीवर गती से सोच हो रहा है और उसका आप नतीजा और खामिया किलो मीटर आपने दुश्मन को जोली में उठाके दे दिया और चूं तक नहीं करी कि वहाँ तो घास नहीं उकती तो हम क्या करेंगे उसका ये सोचा और अब कहा है अब वही कंट्री जिसने हमारी 48000 स्क्वेर किलो मीटर ली थी अब वह बात दे हो गया है कि हम अब कोई न चाइना मिले हुए हैं पर ये टेंपरेरी हो सकता है कोई पर्मिनेंट दोस्त नहीं होता कोई पर्मिनेंट दुश्मन नहीं होता तो इस समय भारत की जो तैयारियां है इसके हिसाब से जो 62 के बाद चाइना के खिलाफ अगर मैं आपको उधारन देता हूं 62 में हमारी कोई उसे पर नहीं तैयारी नहीं थी वह हालत हुई जो आपको पता है और उसकी के तहद मैं आपको थोड़ा सा अब अलग जाके समझा देता हूं भारत की हार इसमिए वह कि भारत को एर फोर्स का इस्तमाल करना नहीं आता था एर फोर्स का इस्तमाल करना क्यों नहीं आता था क्योंकि ये डॉक्ट्रिन में कभी क्लियर नहीं था रूल्स अंगेजमेंट की किस मौके पे एर फोर्स को लगाया जाएगा किसी ने कान भर दिये प्राइम इनिस्टर के कि अगर आपने चाइना के और बंबा एर फोर्स लगाई तो अलाबाद, कैलकटा, बंबे, मडरास, डेली, लकनाओ, हर जागा बंब डाल देगे। उन्होंने बैक आउट कर दिया और एर फोर्स को का आप खाली कर दो नौर्थीस्ट, छे फाइटर स्कॉर्डन्स को पंजाब और दिल्ली भेज दिया, आपकी आर्मी आर्मी जो एर सपोर्ट मांगती रह गई और उसकी हार हो गई, पता ये चला कि चाइना के पास सिर्फ चा आती थी, वही थी उनके पास, क्वेश्टन ये है, कि ये तब होता है, कि हमारे डॉक्टरी नहीं लिखी होती, चिंतन नहीं किया होता, पॉलिसी नहीं लिखी होती, तो ये जो चीज थी, उसके हिसाब से 62 के बाद देखा गया, कि किसी ने, हमने कोई तैयारी नहीं करी, ख रुनाचल तक उनके छे एर फील्ड हैं वेरियस ओर्डिन्स डेपोज हैं रेलवे यार्ड हैं एमुनिशन डेपोज हैं मिजाईल बेसेज़ हैं आपको इस समय आपके सोल्जर को फिर भी पैदल जाना पड़ता है खच्रों पे और पहुंशना पड़ता है पर उसमें छे साल में बड़ी तबदीली आने लगी है ये मैं खुशकबरी आपको इसलिए दे रहा हूं कि ये चुकाने वाली बात है और चाइना इस से घबरा के चाइना ने ओफेंसिव एक्शन लेने की बात करी और चाइना को मुगी खानी पड़ी जो 29 अगस्त और 30 अगस्त की रात वो 220 20 में जो हमने हाइट्स दी त Seriously और कालाश वैट्स जो ली उसके तहर चाइना को यह बात होना पड़ा तो आप अब Tयारी की बात कर रहे हैं अभ समने तयारी शिरू कर दी 되는데 कि हमारी तयार थे और तैयार हैं तैयारी शुरू कर दी है और हमको अभी भी छे या साथ साल और लगेंगे प्रॉपरली टू फ्रेंट वार को सामना करने के लिए प्रॉपरली सेक्टर वाइज हम कर सकते हैं Modernization एक long-term process है, capital investment है और यकीनन बहुत जरूरी है आप एक बात हमेशा कहते हैं, if you are strong in defense, your politics will be strong and your economy will be stronger Now that has been slowly being incorporated That's right, you are very right, it has slowly started, the finally the python has started moving अब इसका power की अब आप पता नहीं चलेगे, क्योंकि Indigenization program के कारण ही हमारी हालत थी कि आप कोई भी ना tank, ना guns, ना aircraft, ना aircraft engines, ना tank engines, आप के main artillery shells, main artillery guns, कुछ नहीं बनाते थे तो फिर सब खरीदते थे, छे खरीदार आपके दर्वादे पे खड़े हो जाएंगे, जो आपको खुश कर देगा, आप उसके file को sign कर देगे और यही तब ही था, defense के scandal सबसे ज़्यादा थे, अब बहुत बात नहीं रही, धीरे धीरे उसमें भी बदलाव आने लगा है, बड़ी दुरत गती से, तीबर गती से, हम Indigenization की तरफ बढ़ रहे हैं, और foreign technology आ रही है, वो direct foreign directly investment की बात हो रही है, offset arrangements, यह सारी technicality मैं आपको अ सब के होने से, हमारी जो अब जो है, जैसे अब रफाईल की जहास की बात हो रही है, वो आ रहा है, अब उसके Indigenization program स्टार्ट हो जाएंगे, सुखोई 30 का Indigenization program स्टार्ट हो रहा है, पर जब तक हम engine नहीं बनाएंगे, avionics नहीं बनाएंगे, ammunition नहीं बनाएंगे, और इंजिन बनाना शुरू करें, और उसका export शुरू करें, जब तक आप defense को बनाके export नहीं करेंगे, आप किसी लाइक नहीं है, चाइना ने वही MIG-21 बनाया, चाइना ने उसको पाकिस्तान को दिया, F7P, बंगला देश को दिया, स्री लंका को दिया, मैनमार को दिया, और बा इसी लिए मेरे को कहते हुए रंज होता है कि यह हमारी problem थी, पर अब यह problem नहीं रही है, यही खुशी की बात है Sir, avionics और engine और electronics, यह तीन बहुत important component होते हैं, aviation या air force के लिए, या उनके engine और fighter jets के लिए You are a wing commander, you know the problematic Tejas has finally trying to find its space देखिए, Tejas की बात है, 35 साल निकल गए है, मिरे को अची तरह याद है, मैं South Block में spokesperson होता था उस समय, openly Tejas और DRDO के involved लोग थे, वो कहते हैं, यह होक्स है, air force मन्जूर नहीं कर रही थी, और वही बात हो गई कि अब Tejas को दुनिया का एक उम्दा जहाज माना जा रहा है, competition में उतर रहा है Question यह है, आपकी जो political thought process जो है, जो अटल बिहारी साब ने जो actual जोर लगाया और Tejas को develop करने के लिए और जोर लगाया, तब बात तेज हुई, present regime में आपने देखा मैं यह नहीं कहता कि पिछले काम स्टार्ट नहीं हुआ था, होना शुरू हो गया था पर वो बात नहीं होती थी, जिसको कहते ना कि ultimate जोर लगाने वाली बात होती है, तब बात बनती है, तब तेजस आना शुरू हुआ है, और इसलिए अब आ रहा है, आप अभी भी M777 ल हो रहे हैं, अब आपको फिर भी इतना सारा कुछ करा आपने तेजस की बात करी, वेरी गुड पर हमको इस से ज्यादा और करना पड़ेगा, इसलिए मैं कहता हूँ, छे या साथ साल अभी भी हमारे बाकी हैं, तेजस का नेक्स्ट वर्जिन, अभी Mac1, Mac1 से थोड़ा आगे Mac2 तक हम पहुचने की कोशिस कर रहे है, Mac2 नो डाउट इस गुड और बेटर दन वाट वी वेर, और इफ इस इंडिजिन, इन शुर्ली इन शुर्ली, अधि यह मैं की जस्ट बात कर रहे हैं, एक HF24 एकराफ होता था, जिसको मैंने फ्लाई किया है, वो जर्मन डिजार ने नहीं था, वो एरफ्रेम वोस टेस्टेट पर 2.6, Mac, कैन यू बीट इट, स्पीड की बात नहीं होती, उसमें होता है, एवियॉनिक्स क्या लगे है, वेपन डिलिवरी सिस्टम क्या लगा है, वेपन टार्गिट एकुजिशिशन सिस्टम क्या लगे है, रडार कौन सा है, Mac डिल्टा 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 डेगर जो होते थे, वो बड़े, सब Mac 2.2, 2.3 पर जाते थे, पर उनको कोई फाइदा नहीं हुआ, यह बेसिकली होता है, आपका अंदर मुद्दा क्या है, क्या चीज लगाई हुई है, आपने, आपने बिलकुल, यह हिट दे नेल, रफाइल में भी यही बात हो रही थी, जब पिछली सरकार ने रफाइल को लिया, लेनी की बात करी, आप भी जब रफाइल आना सुरू हुआ, तब तक यही बात हो रही थी, अंदर क्या मामला है, किस रेट पे लिया गया, 500 करोड के रेट पे लिया गया, अब क्यों 1300 करोड हो गया, ये शायद आपके इन इन पिन पॉइंट इन पॉइंट से शायद वो बात एक बार हम और हमेशा के लिए ये बातें बंद हो जाएंगे क्योंकि यू आ वेटरेन आफ एर फोस देखिए ऐसा आपके खहरें ठीक है एक ठाचा और एक और होता है उसके जो कॉक्पिट रेडार उसका जो वो उसके ही वन थर्ड प्राइस एक्राफ्ट उसमें आ जाती है आप उसमें लगा रहे हैं वेपन टार्गेट डिलिवरी सिस् में प्राइस तो उसमें चली जाती है इंजिन एंजिन के वेरियंट्स आप वो एर फ्रेम का बाडिफिकेशन आर इंडी ये सारी चीज़ें होती हैं जो डाम आगे कर देती हैं एल सी ए में अब टेजस में अगले ट्विन इंजिन टेजस की बात आएगी ट्विन इंजिन बिल्कुली अलग जास होगा और न्यू जिसको कहते हैं जेनरेशन एक्राफ्ट आ जाएगा मतलब यह है कि एक हमारी जो एफ़र्ट में चारचांद लग जाएंगे दो सवाल इंपरें यहां पे पहला सवाल ये की आर यू कविन्स विए अविजिन इंजिन इंजिन इन इंडिया वान and second you may not like the political bickering that is going on as a defense person per se but do you think that opposition party at this present time is at least not being very conducive to the positivity of defense forces you are very right I am in no position to you know and I would not like to you know comment upon any political body any political party but what I would like to tell you that until and unless you understand the defense aspect and defense equipment you should not make any statement defense is not a rosegar yojana defense is not you know a daily coi welfare society that you can talk about it this is not a women's liberation and human rights situation no this is national security only the right people must talk about it and you blink the eye you are dead exactly because you're not only you are dead your nation's security and sovereignty is at stake what is more important that is why the you are political parties की बात कर रहे हो जब वो statement बनाती है criticize करती है दिल को बहुत दुख होता है हमारी फौज को दुख होता है कि यह क्या बात कर रहे हैं अब आप बाला कोट की स्ट्राइक को दे लो लोग वही बंदे बैठे हुए हैं यहीं पर हर जगा जी प्रूफ लाइए आपके बंद का जास गए थे पर जब पाकिस्तानियों ने गुटने टेक के हाथ जोड़ के कह दिया हाँ हमारे स्ट्राइक को यह 300 बंदे मारे गए इनके मुह बंद हो गए मुह दिखाने लाइक नहीं रहे लेकिन वो एक साल और उससे भी ज़्यादा पीरियड जो वैकम था जो वैकम क्रियेट किया गया वो शायद आपको भी बहुत दुख देता होगा अरे दुख ही नहीं देता था हमें हासी आती थी कि यह बंदे है और हमारे जवान मारे गए हमने उसके पर हमने एश्ट्राइक करी वो जवान को मारे जानों कहते हैं कि घर का मामला था इंटरनल अर्रेंग्मेंट थी इसलिए आप अपने बच्चों को मार दिया और फिर कह अदुगा तब स्थिक हमारे लोग मानते नहीं है बात सारी ये है जब नाशनल प्राइड खताम हो जाती आपका सेल्फ एस्टीम आदमी की खताम हो जाती है तब वो ऐसी बाते करते हैं हमारे भारत में इसका बड़ा आभाव है सेल्फ एस्टीम में नहीं हम दुश्मनकी बात औरों को खुश करने के लिए बात बाद जल्बंदी कर देते हैं तभी हमारे लोग इतनी जल्दी गुलाम बन गए इतनी जल्दी गुषने टेक गए किसलिए क्योंकि आपको आप में सेल्फ एस्टीम नहीं थी जिसको कहते हैं राश्ट गरव और वह नहीं था आपको फ तो नहरा भविष्य फाइब ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी की ओर बढ़ने का है लेकिन उसके पीछे यदि हमारा डिफेंस मजबूत नहीं है तो फाइब ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी हम पहुंच भी नहीं पाएंगे आपने एक छोटी सी बात भी कही कि डिफेंस एक्सपोर् आई वोल्टेज प्रोड़क्ट पर जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आपको एक तो एकॉनमी आपकी नहीं बढ़ेगी और आपकी एव्यॉनिक्स और आपकी जो डिफेंस की जो एक्विपमेंट्स है उसका ट्राइल और और उसका एफिकैसी और उसका एफिशेंसी आप नहीं माप पाएंगे और वर्ल्ट सेज पर जब तक नहीं माप पएंगे तब तक आप उस लेवल तक नहीं कहला पाएंगे चाहिए अपने आपको कितना IT सुपर पावर कहें कितना IT फाइनशल केपिटल बनने की कोशिस करें देखिया आप बिलकू ठीकिक कह रहे हैं म किसी भी जगा पहुंच सकते हैं, आपके aircraft एक दम से 5 minutes के warning पे target दुस्त कर सकते हैं और पर आप जो policy होती है, आपकी वो foreign policy तगरी होती है, America की तगरी है, China की foreign policy क्यों तगरी हो रही है, क्योंकि उसकी बार्क शक्ति है, उसकी defense तगरी है, आपका defense नहीं है, आप अपनी foreign policy को लपेट के अपने bag में रख लीजिए, कुछ नहीं होगा, आप खुश करने में लगेंगे, ऐसी वो चिकनी चुपनी जो बाते होती है न, ठाकुर सोहाती जिसको आप हिंदी में बोलते हैं, आप वो करने लगेंगे, until and unless your defense is strong, your foreign policy will not be strong, and until analysis of foreign policy is not strong, you cannot affect others, एक बार आपका अवधीपत्य और प्रभाव भार पढ़ने लगता है, फिर आपकी तिजारत बढ़ती है, आपकी commercial activities बढ़ती है, तभी चाइना इस position में था कि पूरे लिटोरल कंट्री इसका सांस रोके रखी हुई थी उसने, वो तो अब क्वैड वगेरा बन गया, भारत आगया, अमेरिका बीच में आगया, तब बात अलग हो गई है, पर अभी तक यह हो रहा था, इसलिए और defense तगड़ा करने के लिए आपको home industry तगड़ी होने चाइए, जब home industry तगड़ी होती है, defense industry तगड़ी होती है, तो आपके defense standing तगड़ी होती है, defense standing कठे काम नहीं करेंगे, एक महक्मा उनका जॉइंट नहीं बनेगा, तब रख बात नहीं बनेगी, क्योंकि सारी की सारी जो M.E.A. की चीज़े हैं, जो फॉरिन पॉलिसी की चीज़े हैं, वो सारी की सारी डिफेंस रिलेटिर होती है, आपके डिफेंस की ताकत नहीं है, तो आप भूल जाए है, सिर्फ फॉरिन इटैच से काम नहीं चलेगा अब इमबसी में, देखें, मिलिटरी इटैच किस लिए होता है, वो उल्बसी में होता है, मिलिटरिओ एटैच में जाकर बीच वारता लाप करता है, मैसेज देता है, और अपनी बातें रखता है सामने, मि जो तोब जब गुंचती है वो मेसेज अपने आप पहुँच जाता है हेड़कौर्टर तक एनिमी के कि भाईया क्या हो रहा है जब आपके मिराज की रफाइल की गड़गड़ाट आसमान पे होती है आटोमेटिकली उनके रडार जैम हो जाते हैं तो ये चीज अलग है हमारी जब तक फौज ठकड़ी नहीं होगी तब तक आप मेरे को बात मान के चलिए आप कुछ करने लाइक नहीं है आप हाँ ही ही करते रहेंगे और मिलते जुलते रहेंगे और फिर कहेंगे हम तो न्यूटरल हैं हम तो नौल अलाइन हैं हम पहले हमला नहीं करते त्यादी त्यादी ऐसी बाते करते रहेंगे और कुछ नहीं कर सकते हैं स्ट्राटेजी क्या होनी चाहिए हमारे बारे में हिंदुस्तान के बारे में ये कहा जाता है कि हम रश्या इंकलाइन है या हमें यूएस इंकलाइंड होना है आप कहते हमें सेलफ इंकलाइंड होना या सेलफ डिसिप्लिंड होना है या सेल्फ रिलाइंड होना है रश्या इंकलाइंड नहीं होना है अमेरिका इंकलाइंड नहीं होना है हमें सेल्फ रिलाइंड होना है मैं कहता हूँ हमें स्वाव लंबी होना है वो जो जितनी गंज जो रश्या बना रहा उसे बटर गंज हमने बनानी है ताकि रश्या हमसे खरीदे फिर देखिए आप रश्या कैसे आएगा आपके पास फिर जाहिए चाइना किस तरीके से आपको इज़त से देखेगा और किस तरीके से आपका नाम समान समान दुनिया में होगा जब तक आप ये सब नहीं करेंगे तो ठीक है आपको लोग आपके पर पैसा जादा है या लगाने के लिए तो ठीक है और या आप उनको जमीन दे सकते हैं, बेसिस दे सकते हैं, तो ठीक है, खुछ रहेंगे, पर आप एक है महंगे के भाव में रहेंगे, चाइना इस जॉणिंग टुर्की, टुर्की और पाकिस्तान, and mind you, they are not only जॉणिंग तोगेदर, they want to control the entire sea lanes, entire shipping industry, 80% of the shipping passes through the Malacca Strait oil, चाइन has a maximum shipping, every shipping goes from west to east, question is this, what should we do, that is why India must fight, not only try to make this union of Asian Pacific countries, but also be the leader, and then you will see that we come into a different light, but for that we have to, our indigenization program as we discussed, our policies towards indigenization program must there, and to suit that program, we should have changing their policies and at, you know, homework in the south block, we must do it, we must not feel shy, yes, your policy of having ITBP on the border, when the enemy was coming, I'm talking over last April, why did it happen, why did, and why didn't the army commander first check the ITBP, and because ITBP, the senior officers were not even present out there, and secondly, they said we will write to south block, home ministry, home ministry, home ministry will tell the defense ministry, we are under defense ministry, how can you fight an enemy with two ministries on the border, every country was laughing at India, this is what is wrong with us, because we don't understand, until you have the understanding of the thing, we should not talk in terms of, you know, various, you know, eye wash statements, you know, you know, waffling, political waffling statements, civil over military, and then, I will not attack first, no first use, all these things are of no consequence, the heights which we took, seven heights, and Kalash heights, those heights, those heights, I wouldn't have given, but I don't think so, they have yet been given, they're thinking of giving, but if you give them away, suppose you give them away, and vacate, you should be in a position to take it back within hours, and before that, before you start this, you should first ask China, what about oxygen, when are you going to vacate it, start your, our discussion, on that note, I am afraid, that handling was not done properly, because, again, our defense policies are not clear, in the meetings, who will sit, if paramilitary is going there, what is the role of paramilitary, let it be announced, let they think, what they're going to do there, no, when the balloon was up, before April, that, by February, that the Chinese are threatening, straight away, the ITBP should have come under army, I am not saying, I will need you to remove it, no, ITBP is the finest soldier, I repeat, finest soldier, I repeat again, finest soldier, I call it the mountain infantry, the best mountain infantry, but utilize it properly, this is what I say. Jammu and Kashmir has become union territory, that is what I mean, do you think that will help India to communicate better, in, in deeds and action, in Jammu and Kashmir, and in, in, in handling the enemy? Once again, we come to the policy, did you know, there was an act called 370, did you know, there were 35A, did you know, there was a Roshni Act, tell me the truth? Yes, they were, you may, you may exception, let me tell you, 80% of the media did not know, what Roshni Act was. I, we did, nobody knew Roshni Act, why was it hidden? Why was it kept away? Nobody knew that, the, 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 1200 families were brought in from Punjab, as sweepers, to work, and they have worked for 35, 40, 50 years, without even, having voting rights in Kashmir. In Roshni Act, you can go and buy any land, anywhere, if you are an Islam, if you belong to Islam, in Kashmir, but not the Hindu. What happened to Kashmiri Pandits? How many FIRs are launched there? Why no central government force intervened? It was not one night affair. It, the rape was, was taking place for four to five months. Not a single person, not a single FIR did take place. The complete breakdown of law and order, the public order had broken down. No action, because no doctrine, nor, nobody knew what to do. Even army did not react. They, they thought, hum, kya kare hai, hume toh magistrate boh le ga, or people don't even know the procedure. So, this is what I am trying to tell you, that we have not yet, until we overcome that, and that is why the para, the Jammu and Kashmir now, has now changed. Once it becomes the union territory, everything has started getting sorted out. People are accountable now. People are now accountable. They are going to court for Roshni Act. You know very well. So, why didn't media act first? You say you knew it, but others didn't know. 370 ka kisi ko pata hi nahi tha. Woh pata tha. 381 hai, 370 ho ga. Kya hai, nobody knew. We still do not know, in Constitution Act 28, kya matlab hai, about the religious teachings in the schools. Why only for one religion? Why not for every religion? But let's talk, Pakistan, where are we heading all? No, I am just trying to tell you, we have to first do homework within our country, accept our faults, and don't say, our founding fathers, Constitution mei galti hai, change it. Kahi, jhaan pei galti hai, amend it. Start moving forward from 1947 onwards. UK doesn't have a written constitution still that is running and that ran the whole world for 200 years. That is what I keep telling. So, you don't even require anything of a constitution. The question is this, and you have written it, and then you have written it, and not in a favor. The 370, you know when it was signed? It was signed in 953, with effect 43. Why 43? When we were not even independent. Find out this story, and you will find out, that what is this? This is a mystery, which nobody knows, and we don't even have the urge to find out. But has the right step been taken, vis-a-vis Jammu and Kashmir by Modi government? That is what I am telling you. Now the things have changed. Aab jisko kahte na, Roshni act gaya, Roshni nikalne lagi. Now the question is, now the things are becoming changing. That is why every, that is why China is getting worried. That is why Pakistan is getting worried. The fact is dawning, and so the dawn is brighter. The fact is dawning, and the dawn is a fact now. Absolutely, now you are going to be on the ball. That is what it is. And that, and that we must thank the present regime, to have had the guts to do this. Why it did not happen till now, I think a lot of people will have to answer. P.O.K. and Oxide China is now a talking point, will become more crystallized, and the government will have more effective mechanism to tackle that. I have heard the leadership saying, that until we take the P.O.K., the matter will not end. So, earlier we take the P.O.K., all your terrorism, etc. will come to a halt. Everything will come to a halt. This is what you do. Only China will be too worried, because China has occupied that area, and now the C.P.E.C. is out there. Close to 90 billion dollars have been put into the game. So, that is the problem they have. One final question, sir, where do you see the Indian defense now in the present situation, when we have reached, more reached Southeast Asia, we are talking in terms with Middle East countries. Earlier, we used to talk via the media. Now, we talk directly to UAE, Saudi, Qatar, and in Southeast Asia, as you have already elaborately discussed about. Is it that India is looking to be a global player? And for to be a global player, what are the benchmarks or the important pointers that you would like to stress upon? See, India has to be a global player. You cannot help it. Once the child is growing, he has to be treated as an adult. India has now become, it is getting the power. But we must learn how to utilize our power. Right policies, right foreign policy, right internal security and external security doctrines should be right. Using our machinery rightly, even the cricket player must play his equipment, his ball, his bat in the right manner. Hockey, everybody, the boxer stance has to be correct. These are all things which has to be improved. Then only we have to realize what mistakes we are doing. We were doing and we should be open in admitting our mistakes. And we should have open forums to discuss it and put an end to our problem and start advancing. It is going to be a big exercise in self-education. It is not an overnight affair. You put a switch and light on. No, it will not be like this. We have to really work hard at it. All fields. But first thing is, national pride has to be invoked. Until I think like an Indian and start challenging and not hide behind the sentences. One community did this to it. When he talks of Hindus, you talk Hindu, you talk of Hindutva. Hindu is even ashamed of even mentioning that he went to a temple. So, question is, you don't have pride. I am not saying you have pride in your religion. You have pride in the nation. You have pride to be an Indian. Hindutva means Bharatitva. That is what is the meaning of Hindutva. Hindutva should not be related to religion. Then, it should be related to Bharat. And that's what it should be. On that positive note, Wing Commander Profil Bakshi, thank you very much for giving a wholesome picture about India's defense. And if I understood it right, your first doctrine is defense ministry and external ministry needs the gaps to be filled. And I think that is at which point we can close this interview. And I think you endorse it fully. I fully endorse it. The, I don't think, external affairs ministry is doing very well. But wherever external affairs ministry has to prove its point, it has to look at its defense posture. So, if the defense posture is along with it, shoulder to shoulder, there is no problem. That's what I'm telling you. Tell you, at one time, many number of countries, the postings used to be interchanged. People used to be attacked. Before 52, 53, there were army officers who were posted on the border. They were taken in the external affairs ministry. One example I know is Major Chipper, who found out a lot of incursions of China and Tibet. I mean, there were people like this who were there. Why are we shy now? Thank you. Thank you very much once again for your valuable time and wide-ranging insight on wide-ranging subject. And I hope our masters, our people in position will hear these views of yours and trying to incorporate all the good points that you have mentioned. Thank you very much once again. Thank you. Thank you very much. So kind of you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.